के लिए अहर्दिश प्रयासरत हैं, अहर्दिश प्रतिबद्ध हैं, पहुच चुके हैं बाबा के दारनाथ के धाम में ये असाधार अद्भुत और अलोकिक धाम है अकल्पनी है रूप से इसका विस्तार किया जा रहा है पुनर दिर्मार किया जा रहा है पुनर विस्तार किया जा रहा है और सबसे बड़ी बात ये कि भगवान शंकर के इस धाम को पुनर विस्तार देने की कामना साल 2013 में जब य अबिवादन स्विकार कर रहे हैं गड़मान व्यक्तियों का श्रीक बद्रीकेदार नाथ धाम के लोगों का यहां के वेदपाठकों का यहां के आचारियों का यहां के मनीशियों का और उन्होंने स्वागत किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वेदमंग्त के पंक्तियों से और साथी साथ वेदोचारण से प्रधानमंत्री पहुच चुके हैं बाबा केदारनाथ के धाम में नागेंद्र हाराये तिरलो चनाये भसमांगरागाये महेश्वराये नित्याये शुधाये दिगंवराये तस्मये नकाराये नमह शिवाये हमारे साथ केदारनाथ धाम के वेदपाठक पंडित मृतियुंजे हरियोम जी है अहाँ पर किस रूप में रुद्राविशेक होता है आप बताएं और साथी साथ किस रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी यहां पूजा करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी द्वार पर पहुच गये हैं और शद्धावनत हैं विन्यावनत हैं आदियोगी के दर्बार में गलेते शोभनते भूजग पति माला सुरुचिरा ललाटे भूति माम मति विमलरे खाद्योति उतार जटाम अध्ये गंगा नद तेलशिता शोडशकला भजाम स्थ्वाम शंभो गुण गण निधानम के रेशायम आज प्रधानमंत्री महदय भगवान के दारनाजी के स्रीचरणों में अपने प्रार्थना लिके आए हैं और आज वो भगवान के दारनाजी के इस दिपे जोतिलिंग में रुद्राविशेक पूजन करेंगे इस कलेकान में भगवान शंकर को प्रसंद करने का एक मात रुपाए रुद्राविशेक बताये गया है प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी भगवान शंकर के प्रत्युन की आगाध आस्था है अटूट आस्था है आदियोगी के लिए कर्मयोगी यहां पर रुद्राविशेक करने पहुचे हैं इससे पहले प्रधान मंतरी के रूप में पांच बार प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी बाबा के धाम पहुचे और यह चठी बार है जब प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी यहां पहुचे हैं प्रदाद मंत्री नरेंद्र मोदी तीन मई 2017 को बाबा के धाम पहुचे 20 अक्टूबर 2017 को बाबा के धाम पहुचे 7 नवंबर 2018 को बाबा के धाम पहुचे 18 मई 2019 और फिर गतवर्ष 5 नवंबर 2021 को केदार पूरी पहुचे भगवान शंकर के इस धाम को महिमा एवन गरिमा के रूप में सुसज्जित व्यवस्थित और इसका पुनर निर्माण और पुनर विस्तार करने की कामना प्रधान मंतरी नरिंद्र मोधी में सदय वो रही साल 2013 में यहां जब जल प्रले सरीखे स्थिती आई जब आपदा आई जो कि देश के भीशर प्राकृतिक आपदाओं में से एक है तो गुजरात के ततकाली मुख्यमंतरी के रूप पे उन्होंने कि अपते निया का निया है फेल प्रदिक आपदाँ जो बना दिल्यां तरिके पायो था प्यस्वती के अप्रादिसा स्थिती आप व्प यहां आप न विश्णु गराठामासि विश्णु हो शन्पाट्रेश्तों विश्णु हो कि शुर्यासि विश्णु जोगो से गैस्नावामा से विष्णा वेत्वा ओम अग्र देवाता बातो देवाता सुझो देवाता चंक्रमा देवाता बसावो देवाता अरुद्रा देवाता दित्या देवाता मारुतो देवाता विस्वे देवा देवाता प्रेहस्पद्र देवा देंद्रों देवाता वरुनों देवाता पुम् यो हो शांति अंद्रिक्षागं शांति है पृत्पव शांति आता सांति हो गलायः शांति है वा नसबधająा सांति सुरे देवा शांति ब्रम्म शांते सावद क Calvin지米, सांते रेवावावावाव्शय शांतिन है hesमावश शांती रेवào ओ किस्वानी देवाव targets after Hate, बिखेचक दुलियाधा, निक्पाराशुवा, यवद्वान्तड्न्या आसुवाथ सांते, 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 रभातु। सांते रभातु। परण प्रसोत माया स्रीमद भगतों महां प्रकस्या विश्ण राध्या पुर्त मानस्या अध्या प्रम्ने निद्या प्राःघ अध्या प्रहात अलपे बेवल शेत्मन मंत्रे सब्सक्राइब सब्सक्राइब मां मृत्ति श्राइड श्रीन नरेंडर दाम नमुदार दास मोधी महाभागा भारत अश्य प्रधाननंत्रे प्रधान शेवकस्य भुबैकुंड हमाले स्यात्रा तुष्य उमान हम्मृत्य लिंग जोत्र अमर्काल बेलायां, प्रातक काल बेलायां यधा लब्दो बचानितग ज्ञाने नहां रव्यिशां, राश्रीयस जनान अमशिकुषंड व्रत विश्वा शांक्यूस्ञ विभारत वर्स्वन विखेते वे भारत अभिधाय प्रात है भारत स्यमाने ये Soft paperwork विश्वाम्न ही आह टेवांता हो सब्दाश्यात आले वेते दूर नंकमान शो टिकान शो तरेकंतान में हमाना, सिवाशंक आल्पामस्त। नच्छ शो शोट शो ता, सिवाई नौहागे। इसी दूपालए नगरी सिया सामनेिस है, इसा मुट्स्तो परनां। मगई दंत विदू पनांते परप्रणान मुझा सत्रान्य विश्वाज गते का नुणिमे शवंगा थासमेद नवावबिकन दिनाशनाया लंग नवावबिकन नवावब। ओम्रेख एक्ति इताम बोलां लायन यूग आडेका जल्दकला ललाटे कास्मियां विराशति गले मौतिक लदा स्मुरातांचे शाठे प्रेधों गटिताथे हाट कमये भजांवी त्वांकोरे नगपति किश्वारे पामियता स्वापादा विर्मको नाश्ता निचो मनुस्यों मन्सचादेना विस्वतिन संसरा ग्याई श्राणि की जैङ दोंका साइब रौदा आते हाट सुझाटे देवास तेरा भे लिया याँस में था आमने प्रणाइत नामा सोस्मी भावाते। मुद्यार दिकां चम्दार दिंगां स्रीचो लगाने आदुख भाजम। केदार दिले सुरपूजितान्दां। केदार आथम मनसास्मरामी। केदार आथम सिरिशास्मरामी। सांस्तार सिवाय नामनमा। दोरी इष्धाया प्रियादा प्रिस्मरामी। केदार आथम आथम। आम प्याहा प्रिजेगां प्याहा भधिश्भायो दिल्यां तारिक्षे भधिश्भायो धाथाः अआप ऐस्वाद मेख रादी साभा恞जसा, सांत माहन्मा अम्बंसर्वे प्रेस्णारम् हम्ना प्रयामि हरे विद्धाई शर्थो हमें गीद्धाई मेख भी तरह एक हुल करेठको अजा सक्पिश्प 2 आम आसो जास्ताम्रो अरुना उताप्रः सुमंदला जे चे नंखं रुद्राः वेको तिक्षोसे ताहां सास्क्रसो वेकां गुवें आहे महें झां गुवें आहे टेर्शान्र करोण Creator के त दुद्रे, रुद्रो पुर्माए कुंसे देपुरुखन जगता सिगे नवाचसान। पुर्माए कुंसे देपुरुखन जगता सिगे नवाचन। पुर्माए कुंसे देपुरुखन जगता सिगे नवाचसान। यह पुद्द हो जो पो हो不是 रहांचा धंग सनक वह राग्यों झार्चा करिया बश्तिश्धर जिह गवादा भुदभाबपपः पुद्द धनक सब्सक्रूं आप इसांग्याश्या एकवा अध्यानी खांदरे हिन्हतर निंहतंग्याश्या पेसांदराने श्यामत्र कर्णदरे हिन्हतंग्याश्या भी अधान। प्रित्यों मुझ्चिया माम्रतार्थ। व्यं बगंग्यजामे सुखन्तें पति वेधनम्म उऋबार्युकाब्यवबंदणा तितां उचिया मामुतार्थ। समीजवत्नाम्म हो रात्रेपारस। नचत्राने रोपमसिनों क्यातनमा इसने सानाम ओम हैसानां सेर्वा लू कम हैसाना ओम चंचन ऑनल सेव सामर्योण आम्नक अडल स्नक आमüş देन मिद्मलं मेना फेरण दंक काल ज्ला इक eerste मिंदम चलिकतथ़ इसाथ वैन्नक जंडन्य गौन्ना एक्तर समास्क जबया जान्का लंपेक्जाम भितंड़ वुदा क्या गुवः खुदारा बुदा गुदाँ धवाँ मर्मी तेसट भिंगन ч लोपत्ते शुत रेखो मिलेसवे। सिरतर महद्दि मिल्वस अठना। नमा बद्माएं जग्वाय। लिफ्ञे जना तर्वरुण failure। सुधाय इसद्रैका सुधसे रेजना नमा अधन्तों धया जना हं। चनाहा आम कुषुळामाइःं समर प्याने महादेवाय नमा निलकंथाई नमा मृत्यं याइनो सामस्दासवायः इलारे सुराय नमाँ नमाँ भुगमावरा आची कंताचा अरे नागों सेश्कान जोह शमत्तता बंदे देव उमापदे सुगरों, बंदे जगारकार्यों, बंदे पन्नकबोशनम् प्रिगतर्यों, बंदे शूरस सांक बनिनयनं, बंदे उंदा प्रियों, बंदे भाक्तर्यों शयं प्रियों, बंदे सिमां संकर्यों, बंदे शूरस सुगरों, बंदे शिमांस्रीकिक्रियों, गदे बुर्वान की चेष, ब्रहाणन अ्माफ़ियार स्थ शाहस्रां कामालम, बले बाता यापदयों, यदेगोनेकास्विन्नि जामुदा अन्नित्र गामालं। दोभक्त्यों देकाः परणदिमसु चाक्र भपुशात्रियाना व्रच्चाई स्रेभुरार जागांधि जगताः। नुनेधिष्टाया प्रियादवदविष्टाया जान्मा। नवाचुदिष्टाया स्मरारमिष्टाया जान्मा। नौपर्सिष्टाया तृनया विष्टाया जान्मा। नवाशर्वस्मेति तददिमिति शर्वाया जान्मा। सामस्राम सिवाय नमाम नमां आत्मा तुलियदा तुलकर जामते साचना प्रभासने व्राभ्यम पूजाते शेर्म को करचना निंदर समा देस्त्रवे संचार पलयो प्रदक्ष्वें दे सोटाई सर्मांगियो यतियार करम करो मितार्ध खिलं संभोता आठना उर्जाम तर्णां वयंतां बजामा वयंतां सगर्साचिरूपां नामा सदेकां निहाना निरालं बाविसां भवांगो दिपोतां सरयं ब्रदामा सिवाशिलेति सिवेति शिवेति वा अगाएति हानेति आलेति वा दर्दाम्रिनेति म्रिनेति वा भाववेति वावेति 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 वाव पालव स्रीकते रखरा हरा मादेवेवेवेशं सम्हाथ आजंक स्ब्स्रीं मास्त्र प्रादं भी वित्मयोपास अर्मेत कक्षमस्वान एज्याय करूंअपे स्री मादेवशं भो अरी उम्मा ओम्याया प्राशंगरस्या त्रिकोणर जय खांडवी चार्जनस्या याया क्लागवस्या जर्वतितरणे सेद्य बंदे समत्रे याया दावाय सोना अवसरिकाने लक्ष्मने सक्ति विन्ने साया अथ्रासे दिला पे नहसा पाढ़ने सांगरस्या याया जर्वेचे विन्ने शर्वेचंत्य बिरामया और पाणिन पस्या लगासे ते ट्रिकोणर बंदेर मां दिल की जै ओम दार्मादान पुरिकार गाए कभाल मांकित से घराया दिप्यान बराये चद्वां बराया दसाना सिवाये ते नमा सिवाया महा डिया धिल्बदी सुप्या दी कुझा प्रश्पल में आपको आपके सानिक ने आख आफ इस वाइग जाया हो भगवान आपको ऐसी सक्ति वनकुल भगति देते हैं आप लेक्नाय एक बाइन नमाई देश्का ने कुझे तुमिते हैं जेटि दाने ब्राजा गंदिजिया अस्ताने घंके लाद बुझे खांको सहसे ओप्राइं बधन बाधितन पसरी वदेपदिया परिपुझे के व्याद सद्ध्यो स्द्धियो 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 जमिदाति भलं दलाती सद्धियो संद्धियो जोड़े सक दोता मुझे खांके लाद यह स्द्धियो नहीं लो사 चे जाथा हो आप अतरई। gigs मुंच chambers नमा मिश्मग! नमा मिशंभ Kanai नमा मिशंभ नमा मिश okay नमा मेश या करनाल्श पुर्मापति मामे के यार की और कै यार कि यार वार शीर्दाद happens कर नार की वार क्की बखर зов kसलों कर दो यह कर दो भाइब इस्वाश क्या है महाद्रि पार्श्वे चतते रमंतं संपूज्यमानं सततं मुनींद्रै सुरा सुरै यक्ष महोर गाध्यै केदार मीशं शिवमेक मीडे जो भगवान शंकर पर्वतराज हिमाले के समीप मंदाकिनी के तड़ परिस्थित केदार खंड नामक्षिवकी में निवास करते हैं मुनीश्वरो द्वारा हमेशा पूजित हैं देवता यक्ष किन्नर नाग जिनकी हमेशा पूजा करते हैं उन्ही अदुतिये कल्याणकारी केदारनाथ नामक्षिवकी में स्तुति करता हूँ प्रधानमंत्री नरिंद्रमोधी आदियोगी के स्तुति करने के लिए पूजा आर्चना करने के लिए धाम में पहुचे उन्होंने विदिवत पूजा आर्चना की भगवान शंकर के वाहन नंदी को प्रढाम करते हुए और विदिवत परंपरागत तरीके से पूजा अर्चना की एक जननायक के रूप में एक कर्तब्य परायन, प्रधानमंत्री के रूप में धर्म परायन, राश्ट्र सेवक के रूप में श्रधावनत हैं, विन्यावनत हैं, श्रिकेदारणात धाम में राश्ट्रनायक प्रधा प्रधान मंधिक सांध मरतु धियां है, पुत कि ये संक्राघृ आश्टों माविक धार WikileOSा अधिन फार दीन गिस जारी ही और विशिष्ट धामों पर प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी पहुशते हैं, तो राष्ट कल्याड की कामना मन में होती है, विश्व कल्याड की कामना मन में होती है, और कामना ये भी होती है कि सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामेह, सर्वे भद्राड़ पश्यन् ना माकश्यद दुख भाग भवेत और निश्चित तोर से वो भावना भी बल्वती होती है जिसमें कहा गया है कि अजयाम्च विश्वश्वदेहीश शक्तिम सुशीलम जगद्येन नम्रम भवेत शुतम चैवयतकंट काकीरण मारगम स्वयंग स्वीकृतमन सुगमकारेत हे प्रभू हमें ऐसे शक्ति दे जिसे विश्व में कभी कोई चुनोती हमें न दे सके हे प्रभू हमें ऐसा शुद्ध चरित्र दे जिसके समक्ष संपूर विश्वनत मस्तक हो जाए हे प्रभू हमें ऐसा ग्यान दे जो कि स्वयंग स्वीकृत कंटका कीरण मारग को भी सु जो मंत्र है वो यहाँ पर और मजबूत होता है द्रण होता है नई उर्जा से ओजस्वी तेजस्वी यशश्वी प्रधानमंत्री यहाँ से अभिभूत होकर राष्ट निर्माड में अहर्दिश प्राण प्रण से जुट जाते हैं और इसी क्रम में आज छटी बार भगवान के धाम में प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी ने पहुँचकर अपने उस संकल्प की सिद्धिका भी प्रमाण साक्षात प्रमाण दिया है जब साल 2013 की आपदा के बाद उन्होंने पुनर दिर्माड और पुनर विस्तार की जो कामना की थी और जो उन्होंने कहा थ उसे करने के लिए जो राजिनितिक कारों से ततकालीन सरकारों दोरा नहीं माना गया लेकिन बाबा को ये शायद निश्चित कर रखा था कि मुख्यमंत्री के तौर पर नहीं प्रधानमंत्री के तौर पर उन्हें बाबा के इस धाम के विस्तार का पुनर विस्तार का पुन राश्टनायक प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी, यहां पहुँचकर वो भावना भीवल्वती होती है, जिसमें हम कहते हैं कि समुतकर्ष निश्रे असईश मुग्रम, परम साधनम नाम वीरवरतम, तदंतह स्पुरक्षत तयाश धेयनिष्था, रिदंतह प्रजागर्तु त में इस फूर्त होती रहे, जो उच्चतम आध्यात्मिक सुख एवंग महानतम एहिक संब्रधि प्राप्त करने का एक मेवश्रेस्थतम साधन है, और साथी साथ जो तीवर और अखंड धेयनिष्था हमारे अंतह करण को सदयव जगाती रहे, वो तीवर धेयनिष्था यहा आकर और प्रगाड होती है, वो तीवर धेयनिष्था यहां आकर और ज्यादा प्रज्वलित होती है, और ज्यादा प्राण प्रण से राष्ट निर्माड की संकल्पना को साकार करने के लिए उस भाउना को और बल्वती करती है, अगर साल 2013 की बात करें, जब गुजरात के अतकालीद मुख्यमंतरी के रूप में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने केदारनाथ धाम की प्राकृतिक भीशला आपदा के बाद पुनर दिर्माड की बात कही, उसमें तकरीबन अगर आकडों की बात करें, तो 6000 से जादा लोग लापता हो गए थे, 1000 लोग मारे गए थ 42 से अधिक गाओं का संपर्क तूट गया था, 991 अलग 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 जगों पर लोगों के आधिकारिक आकडों के अनुसार मृत्य होई थी, 11,000 से जादा मवेशी बाढ़ में बह गए थे, 1309 हेक्टेयर भूम बाढ़ में तबाह हो गई थी, 2141 भवनों के नामों निशान मि रामबाण का इलाका पूरी तरह विलीन हो गया था, जलप्रले सरी की स्थिती थी, लेकिन उस समय जो सब्धन मंतरी नरेंद्रमोदी ने देखा, और जो उन्होंने बाबा के धाम किये और राष्ट निर्माण की जो उनकी भावना थी, वो यहाँ पर आकर साकार हो रही है, अब केदारनाध धाम एक दिव्व भव नव्व धाम के रूप में विक्सित हो चुका है, और प्रदान मंतरी नरेंद्रमोदी आज पहुचे हैं, यहाँ पर रुद्राभिशेक उन्होंने किया है, और अब वो कार्याभिशेक भी करेंगे, प्रदान मंतरी यहाँ पर उप अद्भुत् संयोग जब वहां इनके जननायक भी मौजूद हैं बाबा के दर्बार में रुद्रा भिशेक और कार्या भिशेक करने के लिए तो ये अद्भुत् संयोग बनता है जनता जनार्दन का अभिवादन स्मीकार कर रहे हैं प्धानमंत्री नरेंद्रमोदी राष्ट पाने के लिए यहां पर मौजूद हैं प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी के संकल्प की सिध्ध का प्रमाड है शुरिकेदारनाथ धाम शुरिकेदारनाथ धाम के अगर बात करें तो इसके पुनरदिर्माण, पुनरविस्तार, रूपांतरन और कायंतरन की हर निश्प्रक् प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी अद्भुत छटा का अवलोकन कर रहे हैं बेहद विहंगम द्रिश्व है अतुलनिया और अलोकिक आध्यात्मिक अकल्पनिया और अविश्वस्निया छटा है इस पूरे केदारनाथ धाम की जो की मेरु और सुमेर परवतों के बीच में के पूरे धाम की अगर बात करें तो पहले चरल के परियोजदाओं का काम पूरा हो चुका है और पूरी परियोजना साल 2023 तक पूरा करने का लक्ष रखा गया है आज भगवान शिवशंकर के महादेव के रुद्रा भिशेक के बाद प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी, कार्या भिशेक और कार्या अंजली भी प्रस्तुत करने जा रहे हैं प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी एक अद्भुत उपहार दे जा रहे हैं श्रद्धालूओं को अद्भुत उतभार उपहार दे जा रहे हैं साधकों को जो कि यहां से गौरी कुंड से लेकर भगवान केदारनाथ के धाम तक के रोपवे निर्माण के लिए परियोजना की आधारशिला प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी के करकमलो द्वारा रखी जा रही है अभी यहां वायुमार्क से आय जा सकता है गोडों और खचरों के जरी आय जा सकता है पैदल आया जा सकता है यह दूरी तक्रीबन गौरी कुंड से 16 किलो मीटर पड़ती है लेकिन जिस परियोजना की शुरुवात प्रदानमंत्री दरेंद्रमोदी कर रहे है यह महत्वा कांक्षी परियोजना गौरी कुंड से 19.7 किलो मीटर के एरियल डिस्टन्स के जरीए एक रोपवे जरीक का निर्माण किया जाएगा और जिसको अगले वर्षों कुछ 5-6 वर्षों में परिपूर कर लिया जाएगा और अद्भुत होगा यह अनुभो भी बाबा के धाम में शद्धालूगों और साधकों के आने पर यह बेहद ही आतायात को सुगम करेगा प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी ने रोपवे जो की रोपवे गौरीकुन से लेकर श्रीकेदारनाथ धाम तक का जिर्माण किया जाएगा और जिसकी दूरी 9.7 किलोमीटर होगी एरियल डिस्टेंस जो होगा उसका उन्होंने आधार शिला रखी है और अगले छे वर्षों में ये पूरी की पूरी परियोजना निश्चित तोर से पूर्ल कर ली जाएगी इस समय प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी भगवान के दारनाथ धाम के परिसर में हुए विकासकारियों का मुआइना कर रहे हैं निरिक्षण कर रहे हैं और साथी साथ बुचा रहे हैं भगवान जगत गुरू आधी शंकराचारे की समाध्यस्तली की तरफ आधी शंकराचा देश्चुन शंकर ने चारो धामों की स्थापना करके भारत के भौगोलिक सुन्सक्रितिक आध्यात्मिक एकिकरणगा उन्होंने कारे किया। शंकराचारी ने किया और यहीं आदिगुरु शंकराचारी की कर्म अस्थली रही तपस्थली रही और महा समाधी अस्थली भी रही इस समय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भगवान आदिगुरु शंकराचारी जी की समाधी अस्थली पर पहुचे हैं उन्हें पुश्पा दिके ही दिशानिर्देश में इस पूरी के पूरे समाधियस्तल को विक्सित किया गया भगवान शंकराचारे की प्रतिमा का अनावरण इससे पहले नमबर 2020 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी आये थे तो उन्होंने उसका लोकार पड़ किया शिवार पड़ किया वि करने के लिए निश्यत तोर से अगर देखें तो कालखंड का सनातन संस्कृति का कालखंड उन पलों का उन खणों का भी उन वर्षों का भी उन सताब्दियों का भी गबाह रहा जब हमारी संस्कृति ही यहां से सनातन संस्कृति समाप्त होने के कगार पर थी लेकिन भगव भारत भारती की पुरे सदातन संस्कृति की पुन्रस्थापना का श्रे आधिगुरु शंकर आचारे को जाता है जिनोंने शंकर दिगविजय के जरीए चारों मठो की स्थापना करके नकेवल भारत की आध्यात्मिक संस्कृतिक भौगोलिक सीमा का चिन्हांकन किया बलकि भा भारत भूमी में रहने वाले भारत भारती के पुत्रों को उन्होंने सनातन संस्कृती के दिव्य अनुपालक के रूप में उन्होंने भगवान शंकर ने इस पूरे के पूरे सनातन संस्कृती की पुनरस्थापना का कारे किया अगर साथवी आठी शताब्दी में आधी गुरु शंकराचारे ने सनातन संसर्दी की पुनरस्थापना की तो वहीं एक कर्मयोगी के रूप में आधी गुरु शंकराचारे को पुश्पांजली अर्पित करने पहुचे हैं प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी और पवित्र जल को अपनी आँखों से लगा कर वो अपने उस संकल्प को और ज़्यादा मजबूत कर रहे हैं जो राष्ट्र निर्मार के और जगद गुरु भारत की संकल्पना को साकार करते हैं जगद गुरु शंकराचारी ने अगर सनातन संस्कृती के सभी दिव्य स्तंभो की पुनरस्थापना की तो प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी ने इस अपने आठ वर्ष के कारेकाल में सनातन संस्कृती और भारत भारती ये ताकि अनेक प्रकाश स्तंभो को भी पुनरस्थ पुनर व्याख्याईत करते हैं सनातन संस्कृति को भारत भारतीता को विश्व के सामने नए रूप में नए भारत के अभीदय के रूप में प्रतिष्ठित करते हैं और यह पूरा अश्रे पुर्धान मंतरी नरेंद्रमोदी को जाता है कि अगर साथवी आठवी शताबदी में कहना अतिशयोक्ति नहोगी कि अगर साथवी आठवी शताबदी में आदि गुरु शंकरा चारे ने सनातन संस्कृति के पुनरस्थापना का कारे किया शंकर दिगवीजय के जरिये तो पुर्धान मंतरी नरेंद्रमोदी संस्कृति के जरिये देश के समस्त भारत-भारतियता के प्रतीकों सनातन संस्कृति के प्रतीकों को दिव्य आध्यात्मिक और दिव्य धार्मिक और दिव्य भारत भारतियता के प्रकाश इस्तंब के रूप में विस्तारित कर रहे हैं, उनका निर्मान कर रहे हैं आज पूरी दुनिया ये देख रही है कि किस तरीके से नए भारत का अभ्युदय हो रहा है आज पूरी दुनिया देख रही है कि किस तरीके से संकल पे किस सिध्धी हो रही है आज पूरी दुनिया देख रही है कि वो भारत जो कि वसुधयों को टुम्बकम की बात करता है, वो भारत जो कि सर्वे भवंतु सुकिना, सर्वे संतु निरामयह की बात करता है, वो भारत जो कि लोगों के कल्याण की बात करता है, वो भारत जो कि धर्म की जय हो, अधर्म का अनाश हो, प्राडियों में सद्भावना हो, विश्व का ल्याड हो, ये कामना करता है, वो भारत किस तरीके से नए भारत के रोप में पूरी दुनिया के प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी, प्राण प्रण से अपने सभी संकल्पों की सिध्धि में जूटे रहते हैं और इनी संकल्पों को और द्रणता मिलती है जब प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी पहुशते हैं ऐसे धाम में जो दिव्य धाम जहां पर उन्होंने अपने पहले जीवनकाल में जहां पर उन्होंने तप किया तपस्या की और साथ ही साथ अब राष्ट्र सेवक के रूप में राष्ट्र निर्माण के रूप में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को आउसर मिला है पुनीत आउसर मिला है राष्ट्र निर्माण का तो एक राष्ट्र सेवक के रूप में सन अपने द्रश्टा के रूप में एक साधक के रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी आदियोगी के इस पवित्र धाम में पहुचे हैं और देख रहे हैं कि किस तरीके से 2013 की विभीशका के बाद इस पवित्र धाम का रूपांतरण हुआ है, कायांतरण हुआ है, पुनर केदारनाथ धाम में पहले फेश के काम पूरे हो चुके हैं चाहे वो तीर्थ पुरोहितों के आवास के निर्माड की बात हो यहां पर उसको मुर्त रूप दिया जा चुका है आस्थापत का निर्माड और इस दिव्वे धाम के चारों तरफ सुरक्षा के अभेद्य दीवार का निर्माड केदारनाथ मंदिर से पैदल मार्ग और चबूतरे का निर्माड केदारनाथ मंदिर परिसर के चोड़ी करण का कारे केदारनाथ से गरुल चट्टी तक पैदल मार्ग का निर्माड सरस्वती नदी पर पुल बंद कर तयार किया जा चुका है अब देख सकते है कि ये चो पुरा का पुरा